हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। मैं MM BALDODIA अभिव्यक्ति के माध्यम से आपसे मुखातिब हो रहा हूं। राजस्थान स्टेट NEET UG 2021 की काउंसलिंग प्रोसेस के लिए seat matrix रिलीज कर दिया गया है। साथ ही choice filling का प्रोसेस भी आज से शुरू हो गया है। Choice filling के समय भी कुछ चीजों की जानकारी होना आपको बहुत ज्यादा जरूरी है। तो आइए मेरे साथ Rajasthan state seat matrix seat matrix discuss कर लेते हैं और उसके अलावा choice filling प्रोसेस। जैसा मैं आपको कह रहा हूं, choice filling प्रोसेस शुरू हो गया है। आपको चॉइस फिल करना है। फिल करने के बाद में रजिस्ट्रेशन फी जो है वो क्या रहेगा, ईडब्ल्यूएस और जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट को टेन थाउजेंड रुपीज पे करने हैं, एससी, एसटी, ओबीसी और एमबीसी को फाइव थाउजेंड पे करने हैं। सारी डिटेल इस वीडियो के माध्यम से मैं आप तक पहुंचा रहा हूं। देखिए मेरे पास जो स्लाइड है, office of chairman NEET UG medical and dental admission board 2021, ये गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज जयपुर जो है वो इसको ऑर्गेनाइज करवा रहा है। तो seat matrix वहां से रिलीज हुआ। देखिए जीएमसी कोटा अनरिजर्व्ड जो है, unreserved boys and girls 52 seats जो है, वेकेंट सीट्स नंबर यहां दिखाया गया है स्टूडेंट्स, फिर से देख लें, unreserved boys and unreserved girls, मतलब जनरल गर्ल्स और जनरल बॉयज की सीट्स ये हैं। गर्ल्स की सीट 17 है, बॉयज 52 है। इसी तरीके से ये ईडब्ल्यूएस में देखिए, और ये एमबीसी है, ये आपके पास ओबीसी कैटेगरी है, ये एससी है, ये एसटी है और ये एसए, और टोटल वेकेंट सीट्स जो है 193 है। इसी तरीके से सारे कॉलेजेस की सीट्स आपको दे रखी हैं। इन सीट्स में अगर आप देखें, जेएलएन अजमेर, उसके बाद में आरएनटी उदयपुर, एसएमएस जयपुर। एसएमएस को लेके बहुत बच्चों को जानकारी की जरूरत होती है। 5, 6, 19 गर्ल्स, 16 जो है ईडब्ल्यूएस में, ईडब्ल्यूएस गर्ल्स के लिए आप ये कह सकते हैं 5। इसी तरीके से गर्ल्स और बॉयज के लिए टोटल नंबर ऑफ सीट्स कितनी है ये इस पूरे seat matrix में आपको बताया गया है। तो देखो एसएमएस हुआ, एसएनएमसी मेडिकल कॉलेज जोधपुर हुआ, उसके बाद student SPMC Bikaner, RIUHS Jaipur, GMC Jhalawar, यहां तक सारे पुराने कॉलेजेज हैं, ये सारे पुराने गवर्नमेंट कॉलेजेज हैं। उसके बाद में देखिए GMC Barmer, GMC Bharatpur, Bhilwara, GMC Churu, Dungarpur, Pali, government medical college Sikar. उसके अलावा गीतांजलि मेडिकल कॉलेज जो है उनमें गवर्नमेंट सीट्स हैं। अनरिजर्व कैटेगरी के लिए देखिए स्टूडेंट्स 3 हैं, बॉयज 1 गर्ल्स, ईबीबी 0, यहाँ गर्ल्स के लिए एक seat. Total number of seats अगर सीधा मैं देखूं तो 10 सीटें आपको पता है, पहले भी हमने कुछ वीडियोज में ये डेटा डिस्कस किया था। 10 सीटें जो है वो गवर्नमेंट सीटें हैं, गीतांजलि मेडिकल कॉलेज उदयपुर और एक ईएसआईसी मेडिकल कॉलेज जो इस बार अलवर का कॉलेज खुला है उसमें गवर्नमेंट सीट्स का नंबर आप देखें तो ये स्टूडेंट्स हैं 65 टोटल। तो 1743 फर्स्ट राउंड के लिए 1743 सीटों पर आप ये कह सकते हैं स्टूडेंट्स क्या होने वाली है काउंसलिंग प्रोसेस। seat matrix इसका रिलीज कर दिया गया, मेरिट लिस्ट रिलीज कर दी गई है। उसके बाद देखिए American Institute of Medical Sciences Udaipur, ये बाकी की जो सीटें हैं आपको वो जनरल सीट्स आपको दे रखी हैं, जनरल सीट्स जो हैं वो आपको सारी दे रखी हैं और इनका भी टोटल नंबर मैं आपसे डिस्कस कर लेता हूं 1388।
1388, 1388 सीट्स जो हैं वो आपके पास टोटल सीट्स हैं। क्लियर है? नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। देखिए अगली स्लाइड आप देखेंगे, इसमें आरयूएचएस की जो मैनेजमेंट सीट है, अब देखो कुछ मैनेजमेंट सीट्स की डिटेल है। मैनेजमेंट सीट्स ये सब आपके सामने हैं, ये सब मैनेजमेंट सीट्स हैं। यहाँ तक आप देखें तो कंप्लीट डिटेल आपको मैनेजमेंट सीट्स की यहाँ तक मिलेगी। सी का टोटल आप देख लीजिए, ये मैनेजमेंट सीट्स हैं सेवन सेवनटीन, सात सौ सत्रह जो है वो मैनेजमेंट सीट्स हैं। इनका आपको पता है Fee structure डिफरेंट होता है, जैसा Fee structure आप पहले भी कई वीडियोज में डिस्कस कर चुके हैं। और उसके बाद में आपको देखो एनआरआई सीट्स की डिटेल दे रखी है, ये एनआरआई सीट्स आपके पास होती हैं और इसका डिटेल आपको दे रखा है 246 जो एनआरआई सीट्स हैं। तो इस तरीके से टोटल आप स्टूडेंट्स देखेंगे तो चार हजार चौरानवे सीट्स आप कह सकते हैं, 4094 सीट्स जो हैं वो फर्स्ट राउंड की जो काउंसलिंग होने वाली है स्टेट की, उस स्टेट काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए, स्टूडेंट्स को पार्टिसिपेट करने के लिए उन पर अलाउ किया जाएगा। ठीक है, तो ये seat matrix हुआ। इसके बाद आपको ये जो है वो डेंटल की कुछ और सीट्स आपको दे रखी हैं, ठीक है, बीडीएस की सीट्स दे रखी हैं। फिर देखो ये आपका नोटिफिकेशन है, तो choice filling जैसा मैं भी आपको कह रहा था, choice filling के लिए टाइम स्टूडेंट्स आपको दिया गया था 26/1/2022, आज 26 जनवरी से choice filling प्रोसेस राजस्थान का शुरू हो चुका है। आप चॉइस फिल कर सकते हैं। क्या उसका प्रोसीजर रहेगा ये कंप्लीट आपको पहले से बताया जा चुका है। अब देखिए इसके बाद ये जब आप खोलेंगे वेबसाइट तो इस पर इस तरीके से office of the chairman NEET UG BDS और एमबीबीएस के जो एडमिशन बोर्ड हैं, ये 2020 का मैंने सुबह का स्टेटस लिया था, अब खुल जाएगा ये 21 इस पे आ जाएगा। और इसमें न्यूज पे अगर आप जाएंगे तो सबसे पहले रजिस्ट्रेशन और पासवर्ड आपको यहाँ मेंशन करना है, उसके बाद में लॉगिन करना है। जो डॉक्यूमेंट्स आपको choice filling के टाइम रिक्वायर्ड है स्टूडेंट सेम रखे गए हैं। टेंथ की मार्कशीट रिक्वायर्ड है, ट्वेल्थ की मार्कशीट रिक्वायर्ड है, बोनाफाइड सर्टिफिकेट आपका जिसको मूल निवास प्रमाण पत्र आप कहते हैं, और इसके अलावा कास्ट सर्टिफिकेट जो भी आपका एप्लीकेबल है वो सारे आपको यहाँ देने होंगे। ठीक है, उसके बाद आपको फी पेमेंट जो है देखिए ओबीसी, एमबीसी, एससी, एसटी के लिए 5000 ही रखा गया है इस बार भी, और जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए ये स्टूडेंट्स 10,000 रखा गया है। अगर आप प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में, जैसा seat matrix में हम डिस्कस कर रहे थे, प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस के थ्रू जाना चाहें तो ये जो है वो अमाउंट, रजिस्ट्रेशन अमाउंट क्या रखा गया है, 1 लाख। ठीक है, तो ये आप ध्यान रखें, ये इस तरीके से आपको कंप्लीट ये मिल जाएगा। चॉइस फिलिंग जो है वो करें आप, और चॉइस फिल करने के बाद आप स्टूडेंट्स फाइनल प्रिंट ले लें। वो जो फाइनल प्रिंट आपका है वो किस तरीके से सीट आप उसमें फिल करेंगे, ये पहले से seat matrix में मैं आपको बता चुका हूं। तो देखिए ये हमारे पास जो वीडियो था, इस वीडियो में हमने आज बात की है राजस्थान स्टेट की जो काउंसलिंग प्रोसेस है उसकी choice filling शुरू हो गई है, और इसमें जो seat matrix था वो सारा seat matrix मैंने आपके सामने डिस्प्ले किया। जीएमसी जितने सारे हैं, 17 जीएमसीज हैं गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज। हालांकि इन 17 में से देखिए गीतांजलि जो है वो प्राइवेट कॉलेज है, लेकिन उसमें आप ये कह सकते हैं 10 गवर्नमेंट मेडिकल सीट्स हैं।
उसके बाद बाकी सारे इंस्टीट्यूट्स आपको दे रखे हैं जिनमें जनरल सीट्स हैं, मतलब उनमें फी जो है वो गवर्नमेंट की तरह ही है। और इसके अलावा मैनेजमेंट सीट्स हैं, जैसा अगला स्लाइड जो है उसमें आप देख रहे थे, इनमें मैनेजमेंट सीट्स हैं। उन मैनेजमेंट सीट्स पे आपको पता है फीस ज्यादा है। फीस के लिए एक सेपरेट वीडियो पहले से हमारे चैनल पर मौजूद है, उसका लिंक आपको इसके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप choice filling process Rajasthan state counselling की शुरू कर दें। इसी तरीके से आपने पहले ऑल इंडिया कोटे की काउंसलिंग के लिए भी शुरू कर लिया होगा। हम काउंसलिंग प्रोसेस के दौरान पूरी तरीके से आपसे जुड़े रहेंगे। Thank you, be safe, enjoy your life.